नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आर की क्लासेस में। सत्तरवें BPSC निबंध के लिए आज जो अपना चौथा टॉपिक है, लोकोक्ति एवं मुहावरों से संबंधित जो निबंध पूछा जाता है और पूछा ही जाता है, उसमें चौथा टॉपिक करेंगे हम लोग, एक हाथ के करी नौ हाथ के बिया। इस तरह से अभी तक हम लोगों ने तीन टॉपिक कंप्लीट कर लिया, आज हम लोग चौथा करेंगे। ध्यान रखिए टाइम है लेकिन समय बीतने में जो है टाइम तुरंत निकल जाता है, इसलिए आप क्या कर सकते हैं तो इसको एक बार सुन सकते हैं ताकि आपको कुछ आइडिया लग जाए इस तरह के टॉपिक्स में किस बारे में बात की गई है, क्या डिस्कस किया गया है, और फिर कभी उसको आप चाहें तो पीडीएफ के माध्यम से पढ़ सकते हैं। इससे क्या होगा कि अचानक से आपके ऊपर 100-200 निबंध का लोड नहीं रहेगा और चीज़ें आप धीरे-धीरे सीखते जाएंगे, इंटरेस्ट आपका जगता जाएगा। इसलिए अभी से ही इसको आप कंटिन्यू करें। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, पास वाले बेल आइकन को दबा दें, वीडियो अच्छा लगता है तो अधिक से अधिक शेयर करें। टॉपिक है एक हाथ केकरी नौ हाथ के बिया। कहता है कि बिहार की लोक संस्कृति में प्रचलित लोकोक्ति एक हाथ के करी नौ हाथ के बिया का सामान्य अर्थ है किसी छोटी बात को बहुत बढ़ा चढ़ाकर प्रस्तुत करना। इसे अन्य अर्थों में देखें तो उसका एक भाव यह भी निकलता है कि कोई संतान चालाकी और दुष्टता में अपने माँ-बाप से भी आगे निकल गया है। इसे तंज के रूप में प्रयोग किया जाता है। ध्यान रखना है, एक हाथ केकरी नौ हाथ की बिया, ये एक प्रकार का एक तंज है। अर्थात इसमें आप ये भी समझें कि बहुत सामान्य सी बात या छोटी सी बात को बहुत बढ़ा चढ़ाकर कहना। प्राचीन भारतीय इतिहास में हर्यक वंश के संस्थापक बिंबिसार की हत्या उसके पुत्र अजातशत्रु ने कर दी थी। फिर अजातशत्रु के पुत्र उदयन ने अपने पिता की हत्या कर दी थी। इस प्रकार उदयन के संबंध में यह लोकोक्ति चरितार्थ होती है कि एक हाथ की केकरी नौ हाथ के बिना बिया। किसी अनहोनी बात के संदर्भ में भी हम इस लोकोक्ति का प्रयोग करते हैं। कहता है सामान्यतः इसे किसी बात को बढ़ा चढ़ाकर प्रस्तुत करने के संबंध में प्रयोग किया जाता है। एग्जाम्पल आपने देखा अजातशत्रु, बिंदुसार, उदयन वाला। कहता है मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और यह सामाजिक संगठन से जुड़ा हुआ होता है। मनुष्यों की प्रकृति के अनुरूप ही वह अन्य व्यक्तियों के समक्ष स्वयं को सर्वश्रेष्ठ बताने की होड़ में लगा रहता है। इसी होड़ में मनुष्य असंभव एवं अतिशयोक्तिपूर्ण बातों का सहारा भी लेता है।
समाज में मनुष्य की अपनी एक अलग पहचान होती है, जैसे कहीं जाति के आधार पर, कहीं धर्म के आधार पर, तो कहीं व्यवसाय के आधार पर, तो कहीं क्षेत्रीय पहचान के आधार पर। ये अलग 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 क्षेत्रों में अलग अलग रूप से ये पहचान होती है। कहता है इसके अतिरिक्त भारत के ग्रामीण इलाकों में सबसे अधिक जो पहचान हावी होती है वह उसकी पूर्वजों की स्थिति के आधार पर होती है कि उनके पूर्वजों की स्थिति किस प्रकार थी। मनुष्य की उसके समाज में बहुत कुछ स्थिति कम से कम जो होती है वर्तमान ग्रामीण समाज में इन्हीं पहचानों पर होती है। ग्रामीण समाज में पूर्वज की स्थिति के आधार पर ही पहचान होती है। यही कारण है कि वर्तमान में जब संविधान द्वारा इन सभी पहचानों के ऊपर उठकर सबको समान अधिकार प्रदान किए गए हैं, तब भी आए दिन कहीं न कहीं से जाति, धर्म, नस्ल एवं क्षेत्र के आधार पर हुए विभेद की घटनाएं भी सुनने को मिल जाती है। कहता है कि मनुष्य को सर्वश्रेष्ठ दिखाने की प्रवृत्ति ही उसे अपनी विभिन्न पहचानों पर घमंड करने के लिए प्रेरित करती है। अपने आप को श्रेष्ठ दिखाने के लिए घमंड जो है ये करना पड़ जाता है। कुछ मामलों में तो मनुष्य अपने को श्रेष्ठ बताने के लिए व्यर्थ ही अतिशयोक्तिपूर्ण बातें करता रहता है। जैसे अक्सर यह देखा जाता है कि कुछ कथित विशिष्ट वर्ग से आने वाले लोगों को अकारण ही श्रेष्ठ स्थान हासिल होता है। उनका सम्मान सिर्फ इसलिए किया जाता है कि वे किसी कथित उच्च वर्ग में जन्मे हैं। हालांकि इससे यह सिद्ध नहीं हो जाता है कि वे श्रेष्ठ हैं एवं कुछ उन्हें कुछ प्राथमिकताएं मिलनी चाहिए, किंतु वे स्वयं भी इस श्रेष्ठता के परिणामों का उपयोग करते रहते हैं एवं इसके लिए वे अपने वर्गों, समुदायों एवं पूर्वजों के द्वारा किए गए कार्यों को बढ़ा चढ़ा करके बताते हैं। कुछ मामलों में ये प्रशंसाएं इतनी अतिशयोक्तिपूर्ण होती है कि जिन पर यकीन करना भी मुश्किल होता है। वर्तमान अगर आप समय में देखें तो किस प्रकार से जो है लोगों के बीच में जातीय संघर्ष को लेकर के टकराव चल रहे हैं। अलग अलग जातियां, अलग अलग जो है संघर्ष, अलग अलग किस्से, अलग अलग कहानियां बनाकर लोगों के सामने प्रस्तुत किया जा रहा है। उनके बीच में जो है रोष उत्पन्न किया जा रहा है, चाहे वो भगवान के नाम पर हो या जाति के नाम पर हो, स्थान के नाम पर हो। वर्तमान में यह आडंबरपूर्ण व्यवहार एवं इसके लिए अपने धर्म, जाति आदि को आदि की श्रेष्ठता को बढ़ा चढ़ाकर बताने का चलन सामाजिक परिवेश के अतिरिक्त सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी देखने को मिलता है। बिल्कुल सही बात है कि कोई एक वर्ग है जो कहता है कि फलाना वर्ग ने उनका शोषण किया, फलाना वर्ग के भगवान को नहीं मानते हैं। हालांकि सत्य यह नहीं है। भगवान, अगर आप एग्जाम्पल लें, भगवान राम ही का एग्जाम्पल लें, तो अगर आपने रामायण देखा होगा या अगर आप महाभारत का एग्जाम्पल लें, तो किसी का भी एग्जाम्पल लें, आप जानते हैं कि केवट को भगवान राम ने गले से लगाया था, उनके परम मित्र थे निषाद, उन्होंने उनको गले से लगाया था। तो कई सारे माता सबरी। लेकिन वर्तमान समाज में जो है अलग अलग प्रकार से जो है इस तरह का, का भ्रम फैलाया जा रहा है कि आपस में ही लोगों को बांटने का काम जोरों शोरों पर हो रहा है।
कहता है लगभग प्रत्येक दिन किसी न किसी रूप में सोशल मीडिया के माध्यम से कई ऐसे तथ्य सामने आते हैं जिनमें वे अपने धर्म एवं जाति का गुणगान अतिशयोक्तिपूर्ण ढंग से करते हैं या किया जाता है उनके द्वारा। अभिव्यक्ति का सरल एवं सुलभ माध्यम होने के कारण ये धारणाएं विश्व भर में कुछ समय में फैल जाती है। इससे संपूर्ण विश्व को हमारे इस दिखावेपन का पता चलता है जो किसी न किसी रूप में हमारी छवि को धूमिल करता है। आप किसी के जो है पूज्य हैं उनको आप तिरस्कार करें, वो आपकी पूज्य को तिरस्कार करेगा, तो इस तरह से जो क्लैशेस समाज में होती रहती है। आगे कहता है किंतु भारत ही नहीं बल्कि विश्व के अन्य देशों में भी स्वयं को श्रेष्ठ मानने की धारणा व्याप्त रही है। उनका भी दिखावापन अनवरत काल से चला आ रहा है। इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि किसी भी चीज़ को बढ़ा चढ़ाकर प्रस्तुत नहीं करना चाहिए, इससे किसी का कोई लाभ नहीं होता। जो भी महान और श्रेष्ठकर है वह स्वयं दुनिया के सामने आ ही जाएगा, उसे किसी भी प्रकार की आवश्यकता जो है प्रचार की आवश्यकता नहीं होती है। वो श्रेष्ठ है तो दुनिया को आजकल वर्षों बाद मालूम चल ही जाएगा। इस बात को भक्तिकाल के प्रसिद्ध कवि रहीम ने भी समझाया है कि बड़े बड़ाई ना करे बड़ो न बोलो बोल, रहीमन हीरा सब कब कहें लाख टका मेरो मोल। बड़े बड़ाई ना करें बड़ो न बोलो बोल, रहीमन हीरा कब कहें लाख टका मेरो मोल। ये प्रसिद्ध कवि रहीम की जो है कृति है और इस तरह से जब हम लोग लिखते हैं या लिखेंगे एग्जाम में तो काफ़ी अच्छा इंप्रेशन बनता है, मार्क्स जो है निश्चित ही ज़्यादा मिलेगा। उम्मीद है ये टॉपिक आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें। इस पर आपको अभी ज़्यादा लोड नहीं लेना है, केवल आपको एक बार समझ लेना। बाकी सबका पीडीएफ जो है telegram चैनल पर मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगले किसी टॉपिक के साथ।